Darbhanga में सरकारी अनाज की कालाबाजारी कोई नई बात नहीं है, लेकिन जिस स्तर पर कालाबाजारी चल रही है, वो चौंकाने वाला है। इससे भी हैरत अंगेज बात तो ये है कि इसको बचाने के लिए ज़िले में तैनात राज्य खाद्य निगम के अधिकारी जितनी मुस्तैदी दिखा रहे हैं, वो भी कमाल है। अब हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि सारे साक्ष्य के बावजूद भी अनाज चोर और उसमें संलिप्त बड़े बड़े शोरमा पर कार्रवाई नहीं हो रही है। तो अब सवाल ये उठता है कि आखिर अभी तक विभाग के द्वारा कालाबाजारी के लिए कोई प्राथमिक दर्ज क्यों नहीं हो सकी? आखिर क्यों एक सामाजिक कार्यकर्ता को उन अनाज चोरों के खिलाफ खुद ही आवेदनकर्ता बनना पड़ा? तो आपको बता दें कि मामला है कमतौल थाना क्षेत्र के लाधा का, जहां बीती 19 अक्टूबर की रात मोहम्मदपुर से आ रहे सामाजिक कार्यकर्ता सह पूर्व जिला पार्षद शमी मोहम्मद की नजर बीएसएफसी की गाड़ी से हो रही अनाज की कालाबाजारी पर पड़ी। उन्होंने तुरंत इसकी सूचना सदर DSP ज्योति कुमारी दरभंगा के जिलाधिकारी और बीएसएफसी के अधिकारी को दी। कुछ ही देर में कमतौल DSP ज्योति कुमारी दल बल के साथ पहुँची और छापेमारी के दौरान अनाज की कालाबाजारी के साथ दारू, गांजा भी पकड़ा। एक आदमी मौके से हिरासत में भी लिया गया, लेकिन बीएसएफसी के अधिकारी बावजूद इसके संवेदक को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। इसी को लेकर शमी मोहम्मद ने प्रेस वार्ता कर पूरे मामले का भांडाफोड़ किया है।
आप लोग का आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में बहुत बहुत स्वागत है। प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की नौबत इसलिए आई है कि कुछ जो सरकारी अनाज होती है, जो गरीबों तक पहुंचना चाहिए, वो गरीब जनता तक वो अनाज सही ढंग से नहीं पहुंच पाती है। उसका कालाबाजारी जो विभागीय जो उस सरकारी अनाज के जो विभाग है, उस विभाग के जो पदाधिकारी है, उसकी मिली भगत से बड़े पैमाने पर कालाबाजारी की जाती है, चोरी की जाती है और उसका सह रहता है। तो उसी के उद्देश्य से परसों क्या हुआ कि 19 तारीख को मोहम्मदपुर बाज़ार है, कमतौल में पड़ता है मोहम्मदपुर। वहाँ बाज़ार में जो है सो एक रिलेटिव से हमको मिलना था, मिल के हम लौट रहे थे मोहम्मदपुर वाला ही रास्ता से बाज़ार समिति की तरफ। तो लाधा एक जगह है, लाधा में एक एफसीआई और बीएसएफसी दोनों का गोडाउन है। उस गोडाउन के बाहर रोड पर कई बीस पच्चीस ट्रक लगी हुई थी। तो देखे कि कुछ ट्रक पर से कुछ लोग चढ़ा हुआ है जो माल उतार के नीचे बोरा फेंक रहा है, ठीक है। वहीं पर हम रुक गए, रुक करके वहीं से सदर एसडीपीओ मैडम टू कमतौल और सदर इसको कमतौल थाना को फ़ोन किए। फ़ोन करने के बाद वहीं से फिर एसएसपी साहब को भी फ़ोन किए, वहीं से फिर डीएम साहब के भी नंबर पे फ़ोन किए, डीएमएसएफसी के भी नंबर पे फ़ोन किए दरभंगा, सभी को सूचना दे दिए। लेकिन कुछ ही देर के बाद नौ या नौ साढ़े नौ बजे के लमसम में सदर एसडीपीओ टू मैडम ज्योति कुमारी जी और कमतौल थाना के एडिशनल एसएचओ पूरे दल बल के साथ चार पांच गाड़ी से वो लोग वहाँ पहुँची। पहुँचने के बाद उनके सामने ही वहाँ छापा मारा गया तो ट्रक पर से माल उतारा जा रहा था, रेड हैंड पकड़ा गया, आदमी भी पकड़ाया और वहाँ पर दारू भी चल रहा था, दारू भी पकड़ाया, दारू बेचा भी जाता है वहाँ, दारू साबुत के तौर पर वहाँ तीन बोतल दारू मिला। लेकिन रात का समय था, काफ़ी अंधेला था, लेकिन जितना सर्च हो सका उतना हुआ। कुछ ट्रक पर जो है, जो ट्रक का नंबर भी बताएंगे, उस ट्रक पर से जो बोरा सिलाई होती है री सिलाई पे, वो मशीन मिली और उसके बाद सुआ मिला, खाली जो बोरा होता है चट का और प्लास्टिक का, वो सैकड़ों के संख्या में दो तीन चार ट्रक पर से बोरा भी मिला। और वहीं पर जो बोरा उतारा जा रहा था वो रेड हैंड, वो VIDEO मेरे पास फुटेज है, फोटो है, जो उतारा जा रहा है ट्रक पर से, वो बोरा वहाँ पर साबुत मिला, साइकिल मिला, साइकिल पे लोड, स्कूटी पे लोड वहीं पे, और वहीं पर सील पैक बोरा ट्रक से उतारा गया, वो भी मिला। और जब पुलिस के द्वारा और उसको पकड़ने के बाद फिर वहाँ पर से दूसरी जगह एक देखा जाता है, बगल में एक ढाबा है, बंद बंद है, ढाबा है लेकिन बंद है, उसमें कई जो है सो ये मिला, सील पैक भी बोरा मिला और खुला हुआ बोरा भी गेहूं का, जो गेहूं मिला है वही गेहूं उस ट्रक पे लोड थी, वही सैंपल, वही सारी चीज़ है, ठीक है। अब वही अनाज है, दूसरा कोई अनाज नहीं है कि कहीं से वहाँ अनाज ला के रखा जाए, वैसा कुछ नहीं है। अब वहीं से साइकिल या स्कूटी से भी उतार उतार के ढोया जा रहा है और पुलिस के बड़े पदाधिकारी के, के निगरानी में वो चीज़ होता है और उसको विभाग के लोग झुटला रहे हैं। एमओ, डीएमएसएफसी और गोडाउन मैनेजर, वहाँ सभी की मिली भगत से वहाँ पर वो किया जा रहा है, संरक्षण दिया जाता है कि तुम लोग कालाबाजारी करो। और आज भी खाना आपूर्ति के लिए वो लोग कार्रवाई करेंगे, जबकि उसमें जो ट्रक है, ट्रक ड्राइवर पे, ट्रक ऑनर पे और जो संवेदक जो वहाँ का कार्यरत ठेकेदार है जिसके अंदर में वो ट्रक चलती है, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। उस पर नहीं करके वो एक स्कूटी, एक साइकिल है, एक झोपड़ी झोपड़ी नुमा जो ढाबा है, जो ढाबा में कुछ माल पकड़ा है, उस पर चाहता है खाना पूर्ति करके केस करके और निकल जाए और बड़े को बचा दे। ये काला बाजारी का ये है। और मैं आप लोगों के माध्यम से कहना चाहता हूं, अगर इस विभाग को देखना है सही से कि कितनी चोरी, कितनी कालाबाजारी होती है, कितने बड़े पैमाने पे, तो मैं अनुरोध और रिक्वेस्ट करता हूं बड़े पदाधिकारी से कि आप एक आम जनता बन के हमारे साथ चलें। मैं उदाहरण के तौर पर आपको दिखा दूंगा कैसे होता है वहां कालाबाजारी या चोरी। की गिरफ्तारी हुई है, दो लोगों से पूछताछ की जा रही है।
और वो दो लोग गिरफ्तार भी हैं और ट्रक का ड्राइवर सब फरार हो गया। ट्रक और भी बताते हैं, विभाग के द्वारा जब रात में खबर की जा रही है तो विभाग के कोई लोग नहीं आते हैं। सुबह में जब काफी अनुरोध के बाद, पुलिस के अनुरोध के बाद वो वहां पहुंचते हैं और वो सभी ट्रक को लेके चले जाते हैं अंदर गोडाउन के अंदर। गोडाउन के अंदर लेके जाने की कोई मतलब ही नहीं था। आप पुलिस की मौजूदगी में आप वो किसी न्यूट्रल कांटा पे ले जाते हैं, उसको कांटा करवाते और 100 केजी, 200 केजी, 300 केजी मैक्सिमम मिनिमम उतना कम तो मिलेगा ही मिलेगा। उसको अपने कांटा पर खा, खाना पूर्ति करने के लिए वहां ले जाया गया। और लेकिन मैं एक चीज बता दूं, पुलिस पदाधिकारी पे और जिला के डीएम पे हमको पूरा भरोसा है कि दूध का दूध पानी का पानी होगा, कार्रवाई होगी। इससे पहले भी लहरियासराय में कार्रवाई हुई। लहरियासराय में संवेदक के नाम से सारा चीज के नाम, ठेकेदार के नाम से गाड़ी अप्रूवल है, सब चीज है। और वो देख लीजिए यहाँ पर उसका टैग भी सारा चीज है। उसके बाद डीएमएसएफसी का चिट्ठी भी निकलता है। उसके बाद भी उस विभाग उस पर कार्रवाई नहीं करती, उसको बचा लेती है। एमओ और डीएमएसएफसी के द्वारा बचाया जाता है पूरे तरीके से। लेकिन पुलिस के अनुसंधान में, बड़े पदाधिकारी के अनुसंधान में आ गया है, कोई नहीं बचेगा। और यहां भी मुझे भरोसा है, ये लोग जितना भी खाना पूर्ति करना है करें, लेकिन पुलिस के इससे नहीं बचेगी। पुलिस के अनुसंधान में सब कुछ आ जाएगा, क्योंकि वहां बड़े पदाधिकारी मौजूद है, उनके मौजूदगी में सारी चीज हुई है। तीसरी बात आपको एक चीज और बता दें कि ये जो है गोरख धंधा ना काफी टाइम से वहां पे पनप रहा है और उस विभाग के पदाधिकारी के संरक्षण में पनप रहा है, कोई दूसरे के संरक्षण में नहीं पनप रहा है। और ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि वो अनाज कालाबाजारी का है, उसी टाइम है और रेड हैंड पकड़ा गया है, कोई वो छुपाने की बात नहीं है, लेकिन विभाग के पदाधिकारी के द्वारा छुपाया जाता है। और इस आशय का एक आवेदन मैं भी अपना दे करके एक पब्लिक सामाजिक कार्यकर्ता होने के नाते, पूर्व जनप्रतिनिधि होने के नाते मैं एक आवेदन दे रहा हूं। उस आवेदन पे भी एफआईआर होगा। और पहले के एफआईआर पर जो लहरियासराय दो सौ एक मतलब ये है इक्यानवे है केस नंबर दो सौ इक्यानवे चौबीस, उसमें भी मैं रीट फाइल कर चुका हूं हाई कोर्ट में। दो चार दिन में सुनवाई होगी, बंद थी कोर्ट इसीलिए सुनवाई नहीं हुई। और इस केस, इस मामले में भी मैं रीट फाइल करूंगा हाई कोर्ट में और उजागर करूंगा, और जो भी इसमें लोग होंगे सभी को इसमें पार्टी बना, बनाया हूं और इस केस में भी पार्टी बनाऊंगा, मैं छोड़ने नहीं जा रहा हूं। मैं अपना आवेदन लिखित रूप में थाना को दिया हूं और इस पर एफआईआर की मांग किया हूं। एफआईआर करने के लिए एफआईआर मैं आवेदन दे चुका हूं, मेरे पास है। मैं अगर नहीं होता है कार्रवाई तो मैं जाऊंगा, लेकिन पुलिस पे भरोसा है, पुलिस कार्रवाई करेगी।